रोकती है, टोकती है, इसलिए अक्सर वहाँ तनाव की स्थिति पैदा हो जाती है। लेकिन बड़ा बयान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कि ना कोई हमारी सीमा में घुसा हुआ है और ना ही हमारी कोई पोस्ट किसी दूसरे के कब्जे में है। हमारी 1 इंच जमीन पर भी कोई आंख नहीं दिखा सकता। यह बात पीएम नरेंद्र मोदी ने ऑल पार्टी मीटिंग में कही है और कहा कि लद्दाख में जो जांबाज हमारे 20 शहीद हुए हैं, जिन्होंने भारत माता की तरफ आंख उठाकर देखा था, उन्हें वो सबक सिखा कर गए हैं। तो बड़ी बातें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की इस सर्वदलीय बैठक के बाद जो सामने आई हैं वो हम आपको बता रहे हैं। पीएम ने कहा कि बीते वर्षों में देश ने अपनी सीमाओं को सुरक्षित करने के लिए बॉर्डर एरिया में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट को प्राथमिकता दी है। हमारी सेनाओं की और आवश्यकताओं जैसे फाइटर प्लेन्स, आधुनिक हेलीकॉप्टर, मिसाइल डिफेंस सिस्टम पर भी हमने बल दिया है। चिराग।
है पार्टी की तरफ से कि लोक जनशक्ति पार्टी प्रधानमंत्री जो भी फैसला लेंगे, यकीनन भारत हमेशा से युद्ध में नहीं बल्कि बुद्ध में विश्वास रखता है। पर हकीकत ये भी है कि हमारे प्रधानमंत्री जी ने समय समय पर अपने आप को प्रूव भी किया। इससे पहले जब प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि ये बलिदान व्यर्थ नहीं जाएगा पुलवामा की घटना के दौरान, तो उन्होंने अपनी बातों को सही ठहराया। इस बार भी मुझे विश्वास है कि भले हम लोग युद्ध में विश्वास नहीं रखते, पर जब जब किसी ने भी भारत माता की तरफ आंख उठाकर देखने का प्रयास किया है तो उसे उसी की भाषा में उचित जवाब भी हमारे प्रधानमंत्री जी ने दिया। पर बहरहाल उचित समय पर जो भी उचित फैसला हमारे प्रधानमंत्री लेंगे, लोक जनशक्ति पार्टी पूरी मजबूती से प्रधानमंत्री जी के उस फैसले के साथ खड़ी रहेगी। प्रधानमंत्री जी ने भी अपने वक्तव्य में इस बात को कहा है कि इंफ्रास्ट्रक्चर के किसी भी काम को रोका नहीं जाएगा। उन्होंने भी इस बात का विश्वास दिलाया है और ये हम सबकी भी चिंताओं में से एक रहा है कि जो वहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर के कार्य हो रहे थे वो उतनी मजबूती से चलें। इस बात को भी प्रधानमंत्री जी ने स्वीकारा। साथ ही में मैंने अपनी पार्टी की तरफ से भी उनसे आग्रह किया है कि भारत में जिस तरीके से चाइना से छोटी बड़ी हर वस्तु बनकर आती है, तो उसमें से जितनी भी नॉन एसेंशियल जो जरूरत की वस्तुएं नहीं हैं उस पर, उसके आयात पर हम लोग को रोक लगाने की जरूरत है। हद तो तब हो जाती है जब भारत के देवी देवताओं की मूर्तियां भी चाइना से ही बनकर आती हैं। तो उनसे पार्टी की तरफ से जरूर मैंने आग्रह किया है, वित्त मंत्री जी भी वहां पे मौजूद थी, विदेश मंत्री जी भी वहां पर मौजूद थे। मैंने आग्रह किया है कि जो भी बिजनेस पॉलिसीज हैं दोनों देशों के बीच में या विदेश नीति है दोनों देशों के बीच में, उसमें जो भी सुधार करने की जरूरत है उसमें सुधार कर कर इनके आयात पर हम लोग को रोक लगाने की जरूरत है। इससे ना सिर्फ आत्म भारत, आत्मनिर्भर भारत का जो हम लोग का।
विचार रखे हैं वह बहुत ही महत्वपूर्ण है। हम सभी देश की सीमाओं की रक्षा में दिन रात लगे हमारे वीर जवानों के साथ चट्टान की तरह खड़े हैं।
उनकी वीरता, उनके कौशल, उनकी सूझबूझ पर देश अटूट विश्वास रखता है। इस सर्वदलीय बैठक के माध्यम से मैं शहीदों के परिवारों को भी ये विश्वास दिलाता हूं कि पूरा देश उनके साथ है, पूरा देश उन्हें नमन करता है। साथियों, पूर्वी लद्दाख में जो हुआ उसको लेकर आपने रक्षा मंत्री जी और विदेश मंत्री जी को सुना भी और प्रेजेंटेशन को भी देखा। न वहां कोई हमारी सीमा में घुस आया है, न ही कोई घुसा हुआ है, न ही हमारी कोई पोस्ट किसी दूसरे के कब्जे में है। ladakh में हमारे 20 जांबाज शहीद हुए, लेकिन जिन्होंने।